हेलो फ्रेंड्स, कल bank nifty की expiry है, तो कल के लिए bank nifty के लेवल्स क्या हो सकते हैं, आपको किस तरह से bank nifty में ट्रेड करना है, ये सभी चीज़ें हम आज की इस वीडियो में देखेंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे कि तो आप देख सकते हो ये पंद्रह मिनट का चार्ट हमने bank nifty में लगाया है। और अगर हम देख रहे हैं कि जिस दिन bank nifty का जो गैप डाउन हुआ था आर बी आई के न्यूज़ के वजह से, यहाँ से अगर ये गैप डाउन हुआ था तो इसी रेंज में लास्ट तीन दिन से मार्केट मूवमेंट कर रहा है। फ्राइडे फ्राइडे मंडे और ट्यूसडे, मतलब तीन दिन से इसी रेंज में जहाँ भी ऊपर जाता है सेलिंग आ रहा है, यहाँ पे सेलिंग आ रहा है और नीचे यहाँ पे बाइंग आ रहा है। लेकिन अगर हम तीन दिन से देखें तो लो थोड़ा सा ऊपर ऊपर होते साइड हमें दिख रहा है। लेकिन जो मेन रेंज है bank nifty की वो है forty three thousand eight eight five और forty three thousand four fifty. ये मेन जोन है आपका कल के expiry के लिए, मतलब जहाँ पे bank nifty क्लोज हुआ है सेवन हंड्रेड के आसपास, तो one eighty point plus side में और two fifty point down side में ये एक जोन बना हुआ है bank nifty का। तो ये रेंज के ऊपर निकलता है तो थोड़ा सा अच्छा खासा स्ट्रेंथ आएगा, बाइंग का आएगा, और या ये स्ट्रेंथ के नीचे अगर bank nifty जाता है तो सेलिंग का स्ट्रेंथ बढ़ेगा। तो फिलहाल तो इस बीच में मार्केट घूम रहा है, तो यहाँ पे थोड़ा सा मतलब साइडवेज दिख रहा है। लेकिन जब तक ये रेंज शायद से आज जो डे कैंडल बनी है bank nifty की, तो शायद से अप साइड कल ब्रेक कर दे ऐसा दिख रहा है। अगर डे कैंडल हम bank nifty की देख रही है तो जो हैमर बनाया है, तो कल आपको ये मेन दो रेजिस्टेंस सपोर्ट, मतलब जो bank nifty का ये रेजिस्टेंस और ये सपोर्ट, ये दो जोन आपके पास है bank nifty में ट्रेड करने के लिए। अभी जो छोटे जोन है, जो छोटे जोन रहेंगे आपके bank nifty के कल के, तो वो जोन रहेंगे forty three thousand eight twenty के आसपास की, ये एक जोन है forty three thousand eight twenty, और जो नीचे का सपोर्ट है डाउन साइड में forty three thousand five fifty, मतलब नीचे एक फर्स्ट फर्स्ट वाला जो सपोर्ट है forty three thousand five fifty और ऊपर जो रेजिस्टेंस है first forty three thousand eight twenty. तो forty three thousand eight twenty से लेके forty three thousand eight fifty five ये सेलिंग जोन है, और forty three thousand five fifty से लेके forty three thousand five four fifty ये बाइंग जोन है। यहाँ से आएगा तो मार्केट जैसे यहाँ पे बाइंग आया था, यहाँ पे बाइंग आया था, तो शायद चांस है कल भी यहाँ से बाइंग आ सकता है, और यहाँ पे अगर मार्केट ऊपर की साइड में जाता है तो सेलिंग यहाँ पे आएगा। लेकिन आज का जो डे कैंडल है इसने हैमर बनाया तो थोड़ा सा पॉजिटिव है, लेकिन निफ्टी जो है, निफ्टी ने डाउन साइड जस्ट एक निगेटिव कैंडल बनाई है। तो कल शायद से जो रहेगी bank nifty थोड़ी पॉजिटिव रहने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे, निफ्टी साइडवेज या डाउन साइड थोड़ा रहने के चांसेस है। अभी आपको ट्रेड किस तरह से करना है कल bank nifty में, अगर कल सुबह एक सौ पचास पॉइंट डाउन साइड या अप साइड अगर गैप अप खुलता है तो पहला जो सेलिंग जोन रहेगा forty three thousand eight twenty से लेके ये ये सिक्सटी पॉइंट का जोन जो है आपका सेलिंग है। अगर कल बारह बजे या वन पी एम के पहले ही ये जोन के ऊपर कैंडल क्लोज हो जाती है तो फिफ्टीन मिनट्स या ट्वेंटी मिनट्स अच्छा खासा क्लोजिंग दे देता है और कुछ पॉजिटिव कैंडल यहाँ पे क्लोज हो जाती है, तो चांसेस है कि ये टारगेट अचीव कर दे, जो कि है forty four thousand fifty five. और ये चांसेस सिक्सटी परसेंट लग रहे हैं आज के हिसाब से कि अपसाइड जाए। थर्टी फोर्टी परसेंट चांसेस जो है कि जहाँ पे बैंक निफ्टी क्लोज हुआ है, अगर one fifty point two hundred point down खुलता है तो ये यहाँ पे सपोर्ट का काम करेगा। जब तक ये सपोर्ट नहीं टूटेगा तो आपको सेलिंग नहीं करना है बड़ा, आपको ये सपोर्ट से बाइंग ही करना है। अगर ये सपोर्ट टूट गया तो फिर आपका डाउन साइड अच्छा खासा नीचे चार पाँच सौ पॉइंट आ जाएगा अगले कुछ दो तीन दिनों में। लेकिन जो मेन सपोर्ट है ये आपका सौ पॉइंट का बाइंग जोन है। अगर आपको कल सुबह गैप डाउन में सौ पॉइंट वन फिफ्टी पॉइंट मिलता है गैप बैंक निफ्टी, तो आप इसको ये स्टॉप लॉस के साथ बाइंग कर सकते हैं। हम ये ट्राई करेंगे यहाँ पे कि अगर bank Nifty one fifty point नीचे गैप डाउन होता है तो हम बाइंग करने की कोशिश करेंगे। तो कल की बैंक निफ्टी की एक्सपायरी के लिए आपकी जो मेन जोन है ये दोनों है, इसमें ये छोटे जोन है, यहाँ पे आप छोटे छोटे ट्रेड कर सकते हो। अगर वन थर्टी पी एम से पहले ये नीचे का जोन या ऊपर का जोन कोई भी ब्रेक करता है तो आपको वहाँ से one fifty plus point rally मिल सकता है, डाउन साइड या अप साइड। वो डिपेंड करेगा कल मार्केट किस तरह से रिएक्ट करता है। तो एज पर चार्ट ये हमें दिख रहा है, तो आज आप भी उस हिसाब से बैंक निफ्टी में ट्रेड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको किस तरह से लगा है, या आपको कुछ इसमें हेल्प होती है तो लाइक और शेयर कर सकते हैं ये वीडियो, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।